नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News, आपके साथ मैं हूं नम्रता बुंदेला। MP News के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। बीजेपी में इन दिनों प्रशिक्षण पर ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है और यही वजह है कि पहले बीजेपी ने अपने प्रदेश पदाधिकारियों की बैठक की और अब दो दिवसीय विधायकों की पाठशाला महाकाल की नगरी उज्जैन में लगी हुई है। आज पहला दिन था इस पाठशाला का। हमारे संवाददाता नमन इस वक्त हमसे जुड़े हुए हैं। नमन, आज बीजेपी विधायकों की जो पाठशाला थी उसका आज पहला दिन था, दो दिवसीय यह पाठशाला है, तो कौन-कौन से दिग्गज इसमें शामिल हुए और क्या कुछ खास रहा इस पाठशाला में?
जी देखें, निश्चित तौर पर विधानसभा के शीतकालीन सत्र से पहले भारतीय जनता पार्टी के जो विधायक हैं उनकी पाठशाला का आयोजन मध्य प्रदेश के उज्जैन में किया गया था, जहां पर जो विधायक हैं भारतीय जनता पार्टी के वो यहां पर उस पाठशाला में सम्मिलित हुए हैं, जहां पर उन्हें जो ज्ञान है वो देने आए थे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, राज्यसभा सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया और भारतीय जनता पार्टी की जो सह प्रभारी हैं मध्य प्रदेश की पंकजा मुंडे, ये और इन्हीं के साथ जो थे भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा भी इस जो पाठशाला में है वो आए थे। और निश्चित तौर पर सभी विधायकों को इस पाठशाला से जुड़े हुए भारतीय जनता पार्टी के जो सेवा कार्य है, जो समर्पण के कार्य है, उनको लेकर कर यहाँ पर प्रशिक्षित किया गया है। चूँकि आने वाले समय में नगरीय निकाय के चुनाव भी होने हैं और विधानसभा का शीतकालीन सत्र भी होना है, तो इन दोनों ही बड़े मुद्दों को देखते हुए इस पाठशाला का आयोजन किया गया था, जहाँ पर जो विभिन्न मुद्दे हैं पार्टी से जुड़े उनकी जो बात है वो विधायकों के साथ की गई, तमाम जो जानकारियां हैं वो विधायकों से ली गई, विधायकों के साथ जो है जानकारियां साझा भी की गई। तो तमाम इस प्रकार की जानकारियों को साझा करने का और उनसे कलेक्ट करने का विचारों को ये पूरा दौर चला। और जो पाठशाला है वो दो दिवसीय पाठशाला होनी है, जिसका पहला दिन जो आज संपन्न हो गया है, वहीं इसका जो दूसरा दिन है वो कल होगा, जिसमें भी जो है बड़े नामों के आने की यहाँ पर पूर्ण रूप से संभावना है। आज भी प्रदेश के जितने भी मंत्री हैं वो इस पाठशाला में दिखाई दिए, जितने भी विधायक हैं वो इस पाठशाला में दिखाई दिए। खासतौर पर सिंधिया समर्थक वो विधायक जिनकी पहली बार ये पाठशाला जिनमें शामिल हुए हैं वो विधायक भी इस पाठशाला में सम्मिलित हुए। तो निश्चित तौर पर एक बड़ी पाठशाला का जो आयोजन है वो मध्य प्रदेश के इंदौर उज्जैन में किया गया, जहां पर जो है विभिन्न विधायकों को भारतीय जनता पार्टी ने अपने विधायकों को प्रशिक्षित करते हुए आने वाले निकाय चुनाव और शीतकालीन सत्र को लेकर के तमाम जो जानकारियां हैं वो भी दी और तैयारियों का जायजा भी यहाँ पर लिया है।
जी बिल्कुल, जायजा तो लिया है, पार्टी की रीति नीति जो है वो यहाँ पर सिखाई जा रही है अपने विधायकों को, किस तरह से तैयारियां करनी है, किस तरह की रणनीति बनानी है, ये सारी चर्चाएं इस पाठशाला में की जा रही है। लेकिन नमन, जैसा कि आपने कहा कि सिंधिया समर्थक जो विधायक हैं वो इसमें खासतौर से शामिल हुए हैं और पहली बार ये मौका रहा है उनका कि आपस में सभी बैठकर इस तरह से बातचीत कर रहे हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा तख्ता पलट हुआ था जब कांग्रेस से कई सारे विधायक बीजेपी में शामिल हुए थे, कई सारे मंत्री बीजेपी में शामिल हुए थे और अब कुछ ही दिनों में नगरीय निकाय चुनाव होने वाले हैं और विधानसभा के शीतकालीन सत्र से पहले ये पाठशाला आयोजित की गई है। तो क्या माना जाए, क्या बीजेपी के जो पूर्व नेता हैं और जो अभी जिन्होंने तख्ता पलट किया है या फिर दल बदल कर बीजेपी में आए हैं, क्या उन लोगों के बीच में ये सामंजस्य बैठाने की कोशिश की जा रही है?
जी देखिए, निश्चित तौर पे ये सामंजस्य बैठाने की भी जो है कोशिश की जा रही है।
यदि भारतीय जनता पार्टी तो चाहती तो जो सिंधिया खेमे के विधायक थे उनको अलग ले जाकर के भी जो है पार्टी की रीति नीति सिखाई जा सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। उनके साथ में भाजपा के भी जो विधायक हैं उनको भी बुलाया गया। साथ ही इसको जो है पूरे मुद्दे को भुनाने के लिए भाजपा ने पहले भी कई प्रशिक्षण शिविर आयोजित किए, तमाम जो कार्यकर्ता हैं उनको प्रशिक्षित किया, मंडल स्तर के कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण दिया। उसके बाद बीजेपी ने जो है ये विधायक स्तर का प्रशिक्षण शिविर आयोजित किया है। चूंकि सिंधिया के भाजपा में आने के बाद तमाम वो कार्यकर्ता जो भारतीय जनता पार्टी में आए हैं उन्हें जो है भाजपा की रीति नीति से अवगत कराने का एक बड़ा मौका था, जिसको भारतीय जनता पार्टी ने प्रशिक्षण शिविर का जो है नाम देकर के पूरे प्रदेश में आयोजित किया। बारी बारी से प्रशिक्षण शिविर आयोजित हुआ है, इसमें तमाम जो कार्यकर्ता हैं उनको प्रशिक्षित किया गया है और साथ ही जो बदलता स्वरूप राजनीति का है, जो टेक्नोलॉजी के इस दौर में तेजी से जो राजनीति का दौर बदल रहा है उसको लेकर के भी जो अपने कार्यकर्ताओं को अपडेट करने का पूरा जो कार्यक्रम है वो भारतीय जनता पार्टी ने इस पाठशाला के आयोजन को रख करके पूरा किया है। साथ ही जो विधायक हैं उनको आने वाले समय में किस तरह से काम करना है और किस तरह से आने वाले समय में जो नगरीय निकाय चुनाव की एक बड़ी हम कहें परीक्षा की घड़ी है उसको कैसे पास करना है उसको लेकर के भी तमाम जो जानकारियां हैं वो विधायकों को यहाँ पर साझा की जा रही है। इसके साथ ही आने वाले समय में विधानसभा का शीतकालीन जो सत्र है उसमें क्या कुछ भूमिका पार्टी के विधायकों की रहेगी और आने वाले समय में कैसे जो है पार्टी के विधायक शीतकालीन सत्र की जो अहम परीक्षा है उसको पास कर पाएंगे, उसको लेकर के भी यहाँ पर तैयारियां जो है की गई है। साथ ही इसके साथ ही जो भाजपा के विधायक हैं उनसे परिचय जो है सिंधिया का अच्छी तरह से हो सके उसको लेकर के भी यहाँ पर राज्यसभा सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है पाठशाला में आए हैं। सीएम शिवराज सिंह चौहान खुद इस पाठशाला में आए हैं। वहीं भारतीय जनता पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वी डी शर्मा वो इसमें जो है सम्मिलित हो रहे हैं। पंकजा मुंडे जो कि नवनियुक्त सहप्रभारी हैं मध्य प्रदेश भाजपा की वो इसमें शामिल हुई हैं। तो ये पूरा जो आयोजन है इससे पहले भी हम कहें तो इंदौर में भी इस प्रकार की एक पाठशाला लगाई गई थी जहां पर खुद भारतीय जनता पार्टी के नवनियुक्त प्रभारी मध्य प्रदेश के पी मुरलीधर राव इसमें सम्मिलित हुए थे। उन्होंने जो है पार्टी कार्यकर्ताओं से बातचीत की थी, जो पदाधिकारी नवनियुक्त थे उनसे उन्होंने चर्चा की थी और कैसे आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी प्रदेश में रूपरेखा बना करके काम करेगी उसको लेकर के भी जो है चर्चाएं यहाँ पर होती है इस पाठशाला में।
जी बिल्कुल, तो अब यहाँ पर रणनीति बनाई जा रही है, पार्टी की रीति नीति विधायकों को समझाई जा रही है, कैसे शीतकालीन सत्र के लिए विधायक तैयार हो सके बीजेपी के और कैसे आने वाले नगरीय निकाय चुनाव रूपी जो परीक्षा है, जैसा कि नमन ने कहा, ये जो परीक्षा है इसको कैसे पास किया जाए, ये बीजेपी अपने विधायकों को इस पाठशाला के जरिए समझाने की कोशिश कर रही है। और बीजेपी में एक खास बात ये होती है कि जब भी चुनाव आते हैं तब जनता का मुद्दा बदल जाता है, हर बार के चुनाव में मुद्दे नए होते हैं, बात नई होती है, जनता का मूड नया होता है। और बीजेपी की एक खासियत रही है कि जनता का मूड समझती है और फिर उसी प्रकार से जनता का दिल जीतने की कोशिश करती है। और इस बार भी बीजेपी यही कर रही है, क्योंकि समय बदल रहा है, अब चुनाव का जो जरिया है वो बदल रहा है, तो कैसे अपने विधायकों को तैयार करें, कैसे आने वाले चुनाव के लिए तैयार करें और कैसे इस चुनाव रूपी परीक्षा को पास करें, ये सारी चर्चाएं, ये सारी रीति नीति अपने विधायकों को सिखाने के लिए बीजेपी बार बार इस तरह का प्रशिक्षण शिविर लगा रही है। ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।